आज की क्लास में करेंगे प्रैक्टिस बहुत सारी। देखो हंड्रेड वाक्य कराऊंगी, हंड्रेड कम नहीं होते, सौ नंबर है ना। हंड्रेड वाक्यों की प्रैक्टिस कराने वाली हूं आज के क्लास में, बहुत बढ़िया प्रैक्टिस हो जाएगी। तो प्रैक्टिस ही जो है आपकी अंग्रेजी को परफेक्ट बनाती है। चलिए प्रैक्टिस को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy, जल्दी चलो करो, सब्सक्राइब करो, नए लोग सारे सब्सक्राइब करो और जो भी रोज क्लास अटेंड करते हैं वो क्लास को लाइक करो फटाफट से। क्लास को शुरू करते हैं। वह ठीक है, ही इज फाइन. यहाँ पर ही का इस्तेमाल हो रहा है तो ये क्लियर है कि ये किसी पुरुष के बारे में बात हो रही है, मेल के बारे में बात हो रही है। शी का इस्तेमाल कर रहे होते कब, जब लड़की की बात करनी होती है हमें, ठीक है। तो वह ठीक है, ही इज फाइन. मैं नहीं कह सकता, I can't say. मैं नहीं कह सकता, I can't say. ये कैसे सिचुएशन में यूज होगा देखो, ये तो एक तो सिचुएशन है कि किसी ने आपको कुछ बता रखा है और सामने वाले को बताने को मना का, मना किया हुआ है, तो आपने कहा कि मैं नहीं बता सकता, मैं नहीं, मैं, मैं नहीं कह सकता, है ना, I can't say. और दूसरा है कि आपके, आपके के साथ किसी ने कोई प्लान बनाया, आपको किसी ने कोई प्लान शेयर किया कि चलना और संडे को इधर चलते हैं, तो आपका संडे का प्लान क्लियर नहीं है, तब भी आप कहोगे कि अच्छा ठीक है देखते हैं, बट I can't say, है ना, मतलब कि बोल नहीं सकते कि क्या करूंगा। मैं कर सकता हूं, I can, यहाँ पर जो है वो कैन जो है वो कर सकता हूं के लिए आ रहा है। मॉडल्स वाली क्लास अगर आपने की है तो आपको ये बात पता होगी अच्छे से कि कैन का इस्तेमाल कब, क्यों और कैसे होता है। मत पूछो, डोंट आस्क। मत पूछो, डोंट आस्क। कौन जाने, हू नोज। कौन जाने, हू नोज। तमीज से बात करो, बिहेव योरसेल्फ। तमीज में रहो, तरीके से बात करो, बदतमीजी मत करो। इन सभी के जगह पर, मतलब लिटरली इन सभी के जगह पर आप यूज कर सकते हैं बिहेव योरसेल्फ। क्या यूज कर सकते हैं? बिहेव योरसेल्फ। नीचे आ जाओ या नीचे आओ, कहेंगे कम डाउन। क्या कहेंगे? Come down. ऊपर जाओ, गो अपस्टेयर्स। ऊपर जाओ, गो अपस्टेयर्स। मुझसे पूछो, आस्क मी। मुझसे पूछो, आस्क मी। बाहर जाओ, गेट आउट। बाहर चले जाओ, बाहर जाओ, गेट आउट। कम से कम, एटलीस्ट वर्ड का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं? एटलीस्ट। अंदर आइए, कम इन। अंदर आइए, कम इन। धीरे बोलो, स्पीक स्लोली। धीरे बोलो, स्पीक स्लोली। इसको ना दो तरीकों से यूज कर सकते हो। एक तो ऊंची आवाज में जो बात कर रहा है उसको भी कह सकते हो कि अरे धीरे बोल लो, स्पीक स्लोली, है ना। या फिर जो बहुत तेज बात करता है, बहुत फास्ट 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 बोलता है, तो उसको भी कह सकते हैं अरे धीरे बोल लो, स्पीक स्लोली। दोनों जगह पे यूज कर सकते हो। रहने भी दो या इसे भूल जाओ, इस्तेमाल होता है फॉरगेट it. क्या यूज होता है? फॉरगेट it. उसे भूल जाओ, फॉरगेट that, फॉरगेट that. संकोच ना करें, डोंट हेजिटेट। हेजिटेशन हेजिटेट वर्ड से बना है हेजिटेशन, जो होता है ना जब कोई चीज के संकोच होता है हमें, जैसे मान लो किसी के यहाँ गए हैं और उन्होंने आ, ऐसा हुआ है क्या कभी आप किसी के यहाँ गए हो और उन्होंने नाश्ते में ना जब आप गए हो तो चाय वाय जो लोग स्नैकिंग सर्व करते हैं बहुत बढ़िया मतलब चीजें सर्व करके रखी हुई हैं, लेकिन आप उठा नहीं रहे हो क्योंकि उन्होंने आपको अभी तक बोला नहीं है या एक ही बार बोला है और आपके साथ जो लोग भी गए हैं चाहे मम्मी पापा या दोस्त वो कोई नहीं उठा रहा है ना, और आपको इच्छा तो है लेने की पर आप उठा नहीं पा रहे हो। ये वाली जो फीलिंग अभी आपको हो रही है ना मन में, इसी को हेजिटेशन कहते हैं, संकोच, है ना, कुछ चीज करने से पहले। अब ये तो मैंने बहुत फन एग्जाम्पल दे दिया आपको कि हाँ भाई चलो किसी के यहाँ गए हैं, बढ़िया चीज रखी हुई है खाने पीने की, उसकी बात हमने कर ली। बट यही नहीं होता है हमेशा, है ना, बहुत चीजों में लोगों को संकोच संकोच होता है। जैसे आपको क्लास को लाइक करने में संकोच हो जाता है कई बार, नहीं क्लास को सब्सक्राइब करने में Sanreeti English Academy को संकोच हो जाता है कि हाय हाय कर दिया तो क्या होगा, कुछ नहीं होगा, आप ही का भला हो जाएगा, थोड़ा ज्यादा सीख जाओगे बेल नोटिफिकेशन ऑन करोगे तो, क्योंकि क्लास जब आएगी ना तो मोबाइल पे आ जाएगा नोटिफिकेशन, तो सीख जाओगे, तो संकोच ना करें, सब्सक्राइब करें तुरंत के तुरंत, ठीक है। दिखावा मत करो, डोंट शो ऑफ, दिखावा मत करो, डोंट शो ऑफ। अच्छा विचार है, गुड आइडिया, अच्छा विचार है, गुड आइडिया। गो स्ट्रेट, सीधे चले जाओ या सीधे जाओ। नॉट रिक्वायर्ड, जरूरत नहीं है, नॉट रिक्वायर्ड, जरूरत नहीं है। एज यू से, जैसा आप कहें, एज यू से, जैसा आप कहें। आंसर मी, मुझे उत्तर दो, आंसर मी, मुझे उत्तर दो। नहीं, कभी नहीं, नो नेवर, नहीं कभी नहीं, नो नेवर। क्या हुआ, व्हाट हैपेंड, क्या हुआ, व्हाट हैपेंड। साफ करो या साफ करना, क्लीन अप, क्या कहेंगे, क्लीन अप। थोड़ा सा भी नहीं, नॉट अ बिट, थोड़ा सा भी नहीं, नॉट अ बिट। कल मिलते हैं, सी यू टुमारो, कल मिलते हैं, सी यू टुमारो। मुझे परवाह नहीं है, आई डोंट केयर, मुझे परवाह नहीं है, आई डोंट केयर। कितना बेतुका है, हाउ एब्सर्ड, कितना बेतुका है, हाउ एब्सर्ड। क्या वह आया, डिड ही कम, क्या वह आया, डिड ही कम। मुझ पर विश्वास करो, बिलीव मी, ट्रस्ट मी, दोनों में से कोई भी यूज कर लेना। मुझे फोन करो, कॉल मी। मुझे वापस कॉल करना, कॉल मी बैक, मुझे वापस कॉल करना, कॉल मी बैक। मैं तुम्हें कॉल करूंगा, आई विल कॉल यू, मैं तुम्हें कॉल करूंगा, आई विल कॉल यू। मैं सहमत हूं, आई अग्री, मैं सहमत हूं, आई अग्री। मैं घर पर हूं, I am at home, मैं घर पर हूं, आई एम एट होम। अब एट होम के जगह पर आप अगर मार्केट में हो तो I am, आप अगर एयरपोर्ट में हो तो कह सकते हो I am at the airport, I am at the railway station, ये सब आप यूज कर सकते हो, ठीक है। मुझे पता नहीं है, आई हैव नो आइडिया। मुझे जैसे क्या होता है ना, कई बार हम रास्ते में जा रहे होते हैं, कोई रोक करके एड्रेस पूछ लेता है कि भाई साहब या बहन जी ये वाला एड्रेस बताना हमें, और हमें मान लो नहीं पता है तो क्या बोलते हैं कि नहीं पता है, है ना। या फिर उसने अगर अंग्रेजी में पूछ दिया can you guide me this address, तो क्या बोलोगे, I have no idea पता हो तो बता देना, ऐसी बात नहीं है, बताना चाहिए, ठीक है? और नहीं पता हो तो क्या बोलोगे? मुझे नहीं पता। हाँ कहो आई हैव नो आइडिया मेरे पीछे आओ, और अगर एड्रेस पता हो तो कहोगे मेरे पीछे आओ, यानी कि फॉलो मी ठीक है? उसके पीछे जाओ फॉलो हिम उसके पीछे जाओ फॉलो हिम तुम मजे करो एंजॉय योरसेल्फ तुम मजे करो एंजॉय योरसेल्फ भगवान आपका भला करे गॉड ब्लेस यू भगवान आपका भला करे गॉड ब्लेस यू फिर मिल, फिर मिलते हैं सी यू या सी या है ना? आजकल बोलते हैं सी या है ना? बोल सकते हो, कोई इशू नहीं है बट एक्चुअल में वो सी यू होता है, ठीक है? नया क्या है? व्हाट्स न्यू नया क्या है? व्हाट्स न्यू चिंता मत करो डोंट वरी चिंता मत करो डोंट वरी मेरी उम्र, वह मेरी उम्र का है ही इज माई एज ये क्या, इसको कब यूज करते हैं? जब आप किसी के बारे में सामने वाले को बता रहे हो और उसकी उम्र और आपकी उम्र सेम है है ना? तो कहेंगे ही इज माई एज क्या कहेंगे? ही इज माई एज कोई बात नहीं नेवर माइंड कोई बात नहीं नेवर माइंड बहुत अच्छा टू गुड टू का इस्तेमाल क्यों होता है? किसी भी चीज को जोर डालने के लिए एम्फेसाइज करके जोर डाल के बताने के लिए। अगर कोई चीज अच्छी है तो इट इज गुड और बहुत अच्छी है तो टू गुड आगे बात समझ तो कैसे? Too busy too lazy too good too bad है ना? इस तरीके से एम्फेसाइज किसी भी चीज को जोर डालने के लिए यूज होता है। बस आ रहा हूं जस्ट कमिंग मुझे खुशी होगी माई प्लेजर माई प्लेजर मैं आ रहा हूं I am coming बहुत ठीक वेरी फाइन बहुत ठीक, इसका भी इस्तेमाल जो है एम्फेसाइज करने के लिए होता है। Very busy very sad very happy very fine ठीक है? ऐसे। ये शानदार है इट इज सुपर्ब ये शानदार है इट इज सुपर्ब ठीक है? मतलब कोई चीज बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही पसंद आ गई है तो कैसी है वो? सुपर्ब है। जल्द ही फिर मिलेंगे सी you soon जल्द ही फिर मिलेंगे सी यू सून हरगिज नहीं नॉट एट ऑल हरगिज नहीं नॉट एट ऑल थोड़ा और अधिक अ बिट मोर थोड़ा और थोड़ा और थोड़ा और अधिक, थोड़ा और ज्यादा अ बिट मोर ये बढ़िया है इट इज फैंटास्टिक ये बढ़िया है इट इज फैंटास्टिक ये अद्भुत है इट इज अमेजिंग ये अद्भुत है इट इज अमेजिंग आप बेवकूफ हैं यू आर डम्ब आप बेवकूफ हैं यू आर डम्ब क्या बेवकूफी है? हाउ फूलिश क्या बेवकूफी है? हाउ फूलिश कितनी मूर्खता वाली बात है या कितनी मूर्खता है? हाउ स्टूपिड हाउ स्टूपिड ठीक है ऑल राइट ठीक है ऑल राइट और क्या? व्हाट एल्स और क्या? व्हाट एल्स चौकन्ने रहो, चौकस रहो बी अटेंटिव बी अटेंटिव और कुछ? एनीथिंग एल्स और कुछ? एनीथिंग एल्स और कुछ नहीं नथिंग एल्स और कुछ नहीं नथिंग एल्स ठीक है ओके ठीक है ओके देखो, ठीक है कि बोलने की जगह पर ना सिंपली ओके भी बोल के आप अपनी अंग्रेजी बोलने के सफर की शुरुआत कर सकते हो। बोलना शुरू तो करो, इतनी मेहनत करती हूँ, रोज के रोज क्लास लेकर के आती हूँ, ठीक है? क्यों लेकर के आती हूँ? ताकि आप कहीं से तो शुरू करो यार, है ना? ओके।
कुछ खास नहीं नथिंग स्पेशल कुछ खास नहीं नथिंग स्पेशल स्वागत है welcome स्वागत है welcome निश्चिंत होना रेस्ट अश्योर्ड का यूज़ करते हैं, ठीक है रेस्ट अश्योर्ड बैठ जाइए बी सीटेड बैठे रहिए बी सीटेड दोनों जगह पे यूज़ कर सकते हैं। और कौन who else और कौन who else जैसा आपको ठीक लगे as you wish as you wish मैं भी मी टू टू का इस्तेमाल ना इंक्लूड करने के लिए भी होता है। जब आपको सबको लपेटे में लेके बात करनी होती है, अरे मैं भी जाऊँगा ना कि मी टू इस तरीके से इस्तेमाल होता है। बिल्कुल एक जैसा सेम here बिल्कुल एक जैसा सेम here मैं समझ गया आई सी मैं समझ गया आई सी मैं शादीशुदा हूँ I am married मैं अविवाहित हूँ या मैं शादीशुदा नहीं हूँ I am single दोनों लड़के लड़कियाँ दोनों इसका यूज़ कर सकते हैं। शादीशुदा है तो आप मैरिड हैं, अगर अविवाहित हैं तो आप सिंगल हैं और रिलेशनशिप में है किसी के साथ अगर आपका, है ना तो आप कमिटेड हैं। आई बात समझ? चलो। मुझे ऐसा लगता है I think so गाली मत दो don't abuse गाली मत दो don't abuse चिल्लाओ मत don't shout चिल्लाओ मत don't shout धैर्य रखें बी पेशेंट धैर्य रखें बी पेशेंट आगे बढ़ें गो अहेड ध्यान से सुनो लिसन केयरफुली ज़ोर से बोलो स्पीक लाउडली तेज़ी से चलो वॉक फास्ट धीरे चलो वॉक स्लोली मुझे जाने दो let me गो मुझे जाने दो let me गो छोड़ दो या रहने दो लीव it क्या कहेंगे? लीव it right तो चलिए, आज की क्लास यहीं तक, जहाँ पर हमने हंड्रेड ऐसे वाक्यों को सीखा जो रोज़मर्रा के ज़िंदगी में हमारे यहाँ, वहाँ, जहाँ तहां इस्तेमाल हो ही जाते हैं। चाहे घर पे हो, चाहे ऑफ़िस में हो, चाहे स्कूल में हो, कॉलेज में हो, मार्केट में हो, कहीं पर भी हो, यही सारी बातचीत तो हमारे ज़िंदगी में चलती है है ना? इनकी ही अंग्रेज़ी अगर आप जान लोगे और इस्तेमाल करोगे तो आपकी अंग्रेज़ी automatically day by day develop होती जाएगी, है ना? तो क्लास कैसी लगी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। क्लास अच्छी लगी है, क्लास को लाइक करना, नए नए लोग जो हैं वो सब्सक्राइब कर लीजिए भाई, सुन लीजिए, आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy, मैं हूँ Preeti mam. सब्सक्राइब करते वक्त बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा ताकि ऐसी ही क्लासेस जो मैं रोज लेकर के आती हूँ वो आपको मिल सके, ठीक है? और जितने भी पुराने लोग हैं भाई जो रोज आते हैं अटेंडेंस लगाने यहाँ पर, जल्दी से लाइक कर दीजिए क्लास को। और इसके अलावा जिन्होंने भी अभी तक हमारी ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो अगर आप करना चाहते हैं स्पोकन इंग्लिश का कोर्स, इंग्लिश राइटिंग का कोर्स, इंग्लिश ग्रामर का कोर्स, इंग्लिश रीडिंग का कोर्स और ई बुक्स लेना चाहते हैं, तो ये सारी चीजें जो है कहाँ पर अवेलेबल है, हमारी ऐप पर अवेलेबल है। नाम है Sanreeti English Academy इस ऐप का। डाउनलोड और इंस्टॉल कर लीजिए। कहाँ पे मिलेगा? गूगल प्ले स्टोर पर मिलेगा। जहाँ पर भी आप कोई भी ऐप डाउनलोड करने के लिए जहाँ पे जाते हो ना, वहाँ पे मिल जाएगा ये वाला ऐप Sanreeti English Academy. वहाँ पे जाकर के आप इसको डाउनलोड करके रख लेना, रजिस्टर कर लेना, नाम नंबर ईमेल आईडी डाल करके, और कोई भी कोर्स कर सकते हो। फ्री वाली कोर्सेज भी अवेलेबल हैं तो फ्री वाली कोर्सेज भी कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा कोई दिक्कत अगर आती है पेड क्लासेस से संबंधित तो इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं व्हाट्सएप मैसेज के जरिए।
हॉलीडे है कि नहीं वो थोड़ा देख लीजिएगा। मैसेज करके छोड़ दीजिएगा तो टीम जो है वो आपको रिप्लाई कर देगी, आपसे खुद ही कांटेक्ट कर लेगी। इसके अलावा ई बुक्स इस वाली वेबसाइट से भी ले सकते हो। देखो ये पीडीएफ ई बुक है, चाहे ऐप की बात करो या यहाँ की बात करो, इस वेबसाइट की बात करो, दोनों ही जगहों में से कहीं से भी आप ई बुक लें, आपकी ज़िम्मेदारी है आप इसको डाउनलोड करके अपने पास रखें और सुरक्षित रखें, है ना। कैसे रख सकते हैं? ईमेल कर लेना खुद को, है ना, बहुत बढ़िया ट्रिक है, हमेशा रहेगा। नहीं तो फोन क्या होता है ना, कई बार डिलीट विलीट हो जाता है फोन से, है ना। इसके अलावा व्हाट्सएप का ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, रोज की क्लास की नोटिफिकेशन आपको वहां पे आ जाती है। टेलीग्राम का ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर भी आपको रोज की क्लास की नोटिफिकेशन आती है। फेसबुक इंस्टाग्राम पर रोज क्लासेस आती है तो वहां पर भी आप हमें फॉलो कर लीजिए। और मैं आपसे मिलूंगी आपकी अगली क्लास में। Till then thank you so much for watching, stay tuned to Sanreeti English Academy.